बुस्रे को जो दाबत दिया हो वो शुक्चा उसने का ठीक है भाई दोनों बैट गए अपनी पोटली खोड़ी जो कुछ भी था साथ ने निकाल के रख दिया रोटियों के टुक्रे किये चार चार टुक्रे करके रख दिये और दोनों ने इंसाफ के साथ खा दिया फिर जब खाना खा चुके अल्लाह का शुक्र अदा किया फिर दोनों ने अप जबन क्रिश्चन हुदा गोड़े पे सवार उदर से गुजर रहा तो उसनी यह मन्ज़र देखा उसे बड़ा अच्छा लगा उसने गोड़ा दोड़ाया पहले वाले के पास पहुँचा का कहा जा रहे हो उसने पनी मन्जिल बता दी का जिसके साथ अभी तुम थे इसे जानते हो का नहीं है उसका नाम क्या है का नहीं जान उसका कमीला क्या है नहीं जान वो कहा जा रहा है नहीं जान तो क्या तुम जिसे नहीं जानते हो उसको खाने पे बुला लेते हो जिससे तुम वाकियत नहीं रखते है का नहीं ऐसा नही के साथ ऐसा नहीं करता तो का तुमको तुम तुम नाम नहीं मालूँ उसका कबीला नहीं मालूँ वो कहां से आ रहा है कहां जा रहा है तुम यह भी नहीं मालूँ और फिर भी कहता हो कि तुम उसे जानते हो कहां कितना तुम जानता हूं कि मेरा भाई यह ये नहीं जानता कि उसका नाम क्या है ये नहीं जानता कि उसका कबीला क्या है ये नहीं जानता कि वो कहां से आ रहा है ये नहीं जानता कि वो कहां जाएगा ये सब कुछ तो नहीं जानता पर ये जरूर जानता है कि वो मेरा भाई है का ये कैसे जाने लिया का इस तरह से मैंने सलाम किया उसने जवाब दिया मैं समझ गिया कि ये मेरा भाई है मैं समझ गिया कि ये मेरा भाई है और खाने का वक्त हो रहा था तो मेरी खेरत को गवारा नहीं हुआ कि मेरा भाई भूखा रहे हो और मैं खाने तो मैंने उसे आफर कर दिया, दावत दे दी, खाने के और हम लोंने मिलबार कर खाया, और फिर अपनी अपनी राह पर उसने दूसरे के तरफ घोड़ा दुड़ाया, वहां पूर्चा, उससे पूछा तुम उसे जानते हैं? नए, क्या गान है, झाविवा है? नए, खबीला? कहां से आ रहा है? नए, कहा जा रहा है? नए, तुमें कोई भी राछ चानते दावत दे दे खानी कि तो तुम बैठ जाओ कि उसके साथ खाने नहीं नहीं बैठे पिर उसके साथ क्यों बैठे का विए कि वो मेरा भाई है का नाम नहीं जानते गाउं नहीं जानते कबीला नहीं जानते वो कहां जा रहा है नहीं जानते पिर ये कैसे जान लिया कि वह तुम्हारा भाई है का उसने मुझे सलाम किया मैं समझ गया कि मेरा भाई और भाई मुझे दावद दे तुम्हें इंकार कैसे करदा भाई ने बहुत बस्ते दावद दी है तुम्हें इंकार कैसे करदा हम दोनों बैड़ गए और खाओ गए तो उसने पूछा कि ये तुमने कैसे सुखा कैसे जाना तो उनों ने बताया कि ये बात हमारे नभी महामद रसुल्मा च.श. ने फर्माया कि दुनिया का हर मुसल्मान आपस में भाई बाई है अब बस में भाई भाई है तो जब मारे आका ने फर्मा दिया और ये पहचार है हमारे गन्यान कि हम जब एक दूसरे को नहीं जानते तो इस अंदाज में जान देते है कि जब हमने सलाम किया जवाब आया हमने जान दे वाँ तो उस पर इतना गहरा असर होता है इस बात का वो मज़ग जो अंजान लोगों को पर में एक बना दे भाई बना दे और इतनी महबद पैदा करते कि भाई का इसास उसमें पैदा करते तो इससे जादा हक और इससे जादा बेहतर कोई दुनिया में मजभ नहीं हो सकता तो उन्हीं से कहता है मुझे भी इसी राह पर डाल दो जिस राह पर तुम चलते हैं बहान अल्मा और फिर पूचा ये बताओ कोई ऐसी जगा है जहां तुम लोग यहां एकटा हो तो शारा पर का नहीं का मैं बना का और उसी रास्ते पर उसने बहुत भी जूच खान का बहुत बरी खान का आई और पूरी जिन्दगी खिद्मत करता रहा उस खान का चाहदिन बन गया अब अपने आपको देखें अब अपने आपको सलाम कर लेंगे तो छोटे हो जाएंगे हम तो बहुत बड़े हैं हम तो मुफ्ती हैं हम तो अल्लामा हैं हम तो मौलाना हैं हम तो कारोबार में टॉप पर हैं I am an industrialist, capitalist, मैं teacher हूँ, ये शागिर्द, मैं अबा हूँ, ये बढ़वा है, कैसे सलाम करने, यो तो मैं बहुत छोटा हो जाओगा, अब सलाम को बड़े और छोटे से कहां जोड़ दिया, कहां जोड़ दिया, लेकिन आप देखी अपनी पस्ती को हम लोग अपनी, यहां किसी की हजो मकसद नहीं है, मैंने काना जमूत तारी है, कुछ चीजें हम भूलते जा रहे हैं, जिस पर हमने गोर और फिकर करना छोड़ दिया, बजाहिर छोटी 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 लगती हैं, ले होने लगती हैं, आज औरमा पर भी एक अच्छी खासी जो है प्रेशर फील ये करते हैं, अच्छा खासा प्रेशर फील करते हैं, दबाव महसूस करते हैं, यह करूं की नहीं करूं, पता नहीं अवाम में इसका क्या रिजल्ट आएगा, कहीं नहीं आप मौजूद है, जब हमें तो अल्लाव उसके रसूल की दीवी फिक्र से चलना है, अब इन्हें अच्छा लगे या बुरा लगे ये जाने हैं, हमें तो वही फिक्र पेश करनी हैं, जो हमें हमारे रभ ने अपने हबीद के जरीए अखाती हैं, यह फिक्र भी खलत है, मेरी समझ से यावाम क्या स उचेएगी, सोचते हैं, हाक हाक है सच है, वो सामने आना चाहिए, अचरी क्वास्ट, वो आना चाहिए, बास समझने की हैं, अभी मुलाना साहब कई ख़ड़ो हो जाएं, किसी मदर से के, प्राब्लम, मुलाना साहब कि किसी पंडित जी से दोस्ती हो जाएं तो प्राब्ल अनकी दोस्ती क्रिश्टन से, इनकी दोस्ती बुदित से है, इनकी इस से, उस से, ये कैसे मुलाना ये आपने कहां से करती हैं, मैं आपको तारीख के कुछ औराख पढ़ती हूँ, आपका जहन ले जाना चाहता हूँ, आप जानते हूँ, आपने उल्मा से सुना हैं, ऐसा categершर करनी के नहीं सुना, बहुत सिर्ब गोर फिक्र करने के, आप खेहर उम्मत हो, अपने आप को पहचानौ को तुम कोहीं मामोली लोग नहीं हो, तुम खेहर उममत हो तमाम कोश्क के लिए हैं, तुम्रा वجूद दुन्या की तुमाम कोश्य •ड़ है, तुम कोई मामोली ल तो और ने environments नहीं हो तुम यान तुम प्ल फर दो लोग नहीं हों, तुम वो हो जो एक अल्लाह की अबादत करने वाले हो तुम मामूली नहीं हो अपने आपको प्रेचानो, तुम हो को है यह मुद्छूमियत कर जो रोना रो रहे हो गलत, बंद करो गे यह ड्रामेबाजी बंद होनी चाहिए तुम मजलूम कैसे हो सकते हो तुम कमजोर कैसे हो सकते हो तुम्हे कोई कमजोर कर कैसे सकता है मुम्किन नहीं हर्गिज नहीं तुम उस रब की अबादत करते हो जो खालिक काईनात है जो एल्टिमेट बावर है जो सुप्रीम बावर है वो रब सबसे जादा तुम्हें चाहता है कोई नहीं जो हमें हमारे रब से जादा चाहे सबसे जादा हमें हमारा रब चाहे और बादे रब अगर कोई हमसे जादा महबद करता है तो वो कोई और नहीं हमारे आखा मुहमद अरबी चाहता है और बादे नबी हम सेगर कोई महभवत सबसे जजदा करता है तो रूए जमीन के तमाम और याई किराम लुखान अल्ञा बादे नबी या और याई किराम हैं जो हमसे महभवत करते हैं खूब करते हैं उसके बावजूद आप कहते हो कि आप कमजोर हो उसके बावजूद आप मस्लूमिय का रोना रोते हो कि आपके साथ तास्व हो रहा है आपके साथ जिम हो रहा है फिक्र गलत हो जाए दोस्तों रिजल्ट बदल जाएगा हमेशा एक बात को याद रखना अगर फिकर विदल जाएगी तो रिसल्ड विदल जाएगा किसी बात को आपने खलrire समझ लिया तो रिसल्ड भी उसका खलत आएगा बात सही समझी तो रिसल्ड भी सही हमिदा बेशक ना बर गालबान आप उस बात को समझ नहीं सके थमीं कह रहे हैं मजलुमियाद ظلم मैंने तस्मीम करता हूं इसलिए मैं आपसे करता हूं कि एक बार महबस से निगाँ उठाओ जिस तरफ भी निगाँ जाएगी हर गुम्बद वाला तुम्हारा वारिस तराएगा तुम कैसे लावारिस हो सकते हैं तुम कैसे कबजोर हो सकती हैं सब देख लिया तुमने न देखा तो अपने आप के लिए भी देखा सब भी करें सब को देख भी रहो सब के उपर दिमाग भी लगा रहो 24 घंटे उनकी फिक्ष भी है नहीं है तो अपनी फिक्र नहीं अपना महासबा नहीं खुद नहीं सोचा कि आप ने क्या किया आप क्या करना है तो जो बात मैंने छोड़ दी थी पहले उस तरफ जाओगा प्रेशर के लिए एक मत करो बात जब तक समझो नहीं बोलो नहीं बोलने से पहले बात को समझना जरूरी है और ये सब के लिए है तो कि आज हम कहीं न कहीं ख़ैर जिम्मेदारादा हरकत कर रहे है सुनी सुनाई पर जब कि कुरान कहता है जब तक तक तह्तीक न कर लो कुछ मत बोल जब कुरान के वसूल के खिलाफ जाएंगे तो जलील और उस्वा होने के सबाद उचना है चुक्कि हमारा कंस्टिटूशन कुरान है यह हमारे हर सुआल का जवाब देने वाली किताब है और जिस चीज़ से उसने रोक दिया उसके अगेंस जाएंगे तो जलील और उस्वा होती है जब कोई जानने वाला यह गलती करता है सुनी सुनाई पर अभी फद्वात वुप तो बहुत बोल दिये अभी इस तरह मैं नहीं जाँगा वो दोहराना नहीं है मुझे तोड़ा सा टच ज़रूर दूँगा समझाने की अब मैं आपको बताता हूँ तारीख के और आख फल्टो नभी के चालिस साल जो एलान नभूवत से पहले के वो कितने है चालिस साल चालिस साल अभी एलान नहीं किया है नभी न अब आख लोग गलत फहिमी में मुब्तला हो गए कि चालिस साल के बाद मिली अब ये गलत फहिमी एकाद मिली है एलान नहीं किया है वगरना नभी तो उस्वत भी नभी ते जब हज़त आदम पानी और मिट्टी के दर्मिया ये तो ना समझी है वो समझे कि एलान को ही उनों नभूत का मिलना समझ लिया वो उनकी समझ है परहला एले सुन्नत तो नहीं है तो जो आपका अधिदा में उसी के मताबिक कह रहा है कि चालिस साल की जिन्दगी नभी की और जब कि नभी की जिन्दगी हमारे लिए रोल मॉडल है नभी की जिन्दगी का कोई भी लमहा ऐसा नहीं जो हमारे लिए रोल मॉडल ना हो आप समझे ले ना पूरी सिन्दगी 63 साला जो बजाहिर जिन्दगी हम जिस पहलू पो भी देखें जिस तरफ भी देखें हमारे लिए तालीम मौजूद है किबरत मौजूद है राह मौजूद तो मैं आई ये बर उस चानी साना जिंदगी की तरफ थोड़ा सा आपका जहने ले जाओ इलान नभूत नहीं हुआ ऐसे वक्त में नभी बैठे किसके साथ सोचो नभी बैठे किसके साथ नभी की चले किसके साथ नभी को बुलाया किसने नभी ने बुलाया किसने अभी तो ऐलान नभूत हुआ ही नहीं है अभी तो ऐलान नभूत हुआ ही नहीं है तो अगर मुसल्मान होने का कोई चांस ही नहीं जब ऐलान करेंगे नभी तम मुसलमान होंगे न, बोलो, और अभी ऐलान हुआ ही नहीं, और जब हुआ नहीं, तो क्या नभी ने एक कमरे में सिंदगी गुजारी, क्या तारीख ऐसा बताती है, नहीं न, शोशल लाइफ है, नभी की लाइफ पूरी तरह से शोशल है, वो मिल किया तो किसके साथ, सफर किया तो किसके साथ, किजी ने दावत दी तो वो कौन था, और नभी ने किसको दावत दी वो कौन था, यह पहलू नहीं आता नज़र, यह भी तो नभी की ही जिन्दगी है, यह भी तो नभी की ही सीरत है, और नभी की सीरत हमारे लिए रोल मॉडल जो कुछ भी है इस तैस साला जिन्दगी में हुकुमन आया लेकिन क्या चालिस साला जिन्दगी में कुछ नहीं दिया तो शरियत दी तैस साला जिन्दगी में तो चालिस साला जिन्दगी में क्या दिया और नभी की जिन्दगी का कोई भी लबा ऐसा नहीं जो तालीम देने से खाली हो तो पिर नाभी ने इस चालीस साला जिन्दगी में क्या तालीम दी बड़ा इंपॉर्टन बात है इसकी दरफ हम गोर नहीं कर रहें शायद अगर कर लेंगे तो प्रेशा डालना छोड़ दोगे यहां से लेकर वहां तक और वहां से लेकर यहां तक एसलिए तो काम कर ले गए इसलिए तो काम कर ले गए ना भुटरते नहीं थे और सूफी होने के लिए तो शायद आज के दिन में क्याँ पहले ही से है 10-20 जब लग जाए तो अच्छा सूफी जब तक 10-20 ना लगें, क्या ना लगें, बताओ जरा, देखें क्या सम्झे है, बहलो, हम तो समझ रहे तो बड़ा इल्मी जौक रखते हो, अभी तो सम इशारे भी समझ लोगे, तो मिझे तो खोल-खोल के बतानी पुड़ेगी फिर तो, क्या लग जाएंगे जब सूफी मज मजबूत हो जाएगा, है तो शर्मा क्यों रहा हो जो बार सची है बोलो ना, जैसे जैसे नंबर बढ़ता जाता है, उतनी मजबूत होता है, है ना, हज़ते मौयदीन इबन अरभी पे बहुत लगे है, हज़ते भायाजीद मुस्तामी पे बहुत लगे, आप समझ रहे ना, गरीम नमास पे तो इसन ये नहीं लगे कि कोई ठाई नहींगी।